साजद खान की इस हरकत पर सल्मान खान को आया जोरदार गुसा सल्मान खान का फूटा गुसा साजद खान के ऊपर वीकेंड के बार पर आईए जानते हैं कि साजद खान की जम कर कैसे क्लास लगाई है सल्मान खान ने किस बात पर नमस्कार मैं स्निक्दाव स्वागत करती हूँ आप सभी का फमारे चालल पर गाइस जैसा आप सभी को पता है कि साजद खान को और इडिग बॉस ने अपॉइंट किया है अज अब्दू का ट्रांसलेटर अब्दू के लिए हमेशा से साजद को खड़े रहना है अब्दू को जब भी चीजे समझ नहीं आए साजद को बताना है ये साधी बाते तो ये डे वन से ही साजद खान को इस चीजों के लिए पॉइंट किया गया था लेकिन साजद खान ऐसा नहीं करते हुए नजर आ रहे हैं और इस वज़ा से अब अब्दू के फैंस वा कई बेहदी नाराज है साजद से ऐसे में बाहर भी लोग काफी नाराज है साजद से वहाँ भी रिसेटली देखा गया कि निमरत के बर्ड़ दे के मौके पर अब्दू रोजीक जहां आई वेल हापी बर्ड़ दे निम्स करके लिखवाये थे तो उन ही उसी के पीछे यानि कि उनके तीट के पीछे आई लव टट्टी लिख दिया किया अलाकि यह साजद कहां की डूट्टी थी कि अब्दू को समझाया जाए अगय ब्र कीया ceiling के लिखा या क्या लिख वाया गया यह काम अब्दू के दोस्तों नहीं मिलकर किया था यानि कि साजद खान की भी उतनी ही इस अधित अरिवी कार नामों में ऐसे में साजिद खान ने जो ये हरकत की है उससे लोग काफी खफा तो हैं ही लेकिन सल्मान खान भी काफी नारास है सल्मान खान को ये बिलकुल भी हरकते पसर नहीं आए साजिद खान की और इस हरकत पर सल्मान खान ने साजिद खान की जम कर पटकार लगा दी कि साजुद खान की ये duty थी कि वो अब्दू को बताएं कि क्या है क्या नहीं है क्या सही है क्या गलत है उन्हें translate करके बताएं और उनकी चीजों को मुश्किल ना बनाएं लेकिन साजुद खान ने बिलकुल उल्टाई किया इस बात को लेकर सल्मान खान ने साफ शब्दों में साजुद खान को बॉर्निंग्स देते वे बता दिया कि उन्होंने जो हरकते की हैं वो ना तो मुझे पसंद आई है और ना ही बाहर मौजूद लोगों को तो ऐसे में सा प्रक्शन हमें बताएं कमेंट करके तिल दें स्थे तून तो आचान